ओके, तो आपने 5G स्मार्टफोन बाय कर लिया, इंडिया के अंदर 5G लॉन्च भी हो चुका है, 5G आपकी सिटीज़ में भी आ चुका है, लेकिन स्टिल आपके फ़ोन में 5G सपोर्ट नहीं करता है। क्यों? तो इस वीडियो के अंदर इसी क्यों का जवाब मैं देने वाला हूं। एंड इसी के साथ अगर आप कोई भी ब्रांड का स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो तो आपके फ़ोन में 5G का सपोर्ट कब तक आएगा, इस वीडियो में इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। एंड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एकदम आसानी से एंड बेसिक से समझने की कोशिश करते हैं। स्मार्टफोन के अंदर काफ़ी सारे कंपोनेंट्स होते हैं एंड इनमें से जो एक मेन कंपोनेंट है, हालांकि स्मार्टफोन के अंदर सारे कंपोनेंट्स ही मेन ही होते हैं, लेकिन उनमें से भी एक मेन कंपोनेंट है रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रांससीवर। ये क्या करता है कि फ़ोन के अंदर जो 4G 5G का मॉडेम लगा हुआ है उसको टावर के साथ आपस में कम्युनिकेट करता है। एंड इस चीज़ को आप इस तरह से भी समझ सकते हो कि अगर आपने मानो इंटरनेट कनेक्शन लिया है तो जो इंटरनेट का ब्रॉडबैंड का जो वायर है वो डायरेक्टली आपके मॉडेम में नहीं जाता है, वो सबसे पहले ONU के पास आता है, फिर ONU modem से कनेक्टेड होता है। तो मॉडेम एंड जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन है इन दोनों को आपस में जिस तरह से कम्युनिकेट करता है ONU, सेम उसी तरह से स्मार्टफोन का जो मॉडेम है एंड जो टावर है इन दोनों को आपस में कम्युनिकेट करता है रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रांससीवर। तो इसी RF ट्रांससीवर को ऑप्टिमाइज करना होता है जो कंपनीज OTA update के थ्रू इसे ऑप्टिमाइज करता है। लेकिन अगर आपके मन में ये सवाल आया है कि ये हमें 5G में ही क्यों देखने को मिलता है, जबकि 4G जब आया था जियो पहले पहले उस टाइम पे तो इस तरीके का कोई भी अपडेट्स वगैरह नहीं आया था। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूं कि 4G का जो फ्रीक्वेंसी था ग्लोबली वो 20 से भी कम था एंड ग्लोबली 5G का जो फ्रीक्वेंसी है वो 10,000 से भी ज्यादा है। तो कहाँ 20 से नीचे एंड कहाँ 10,000 के आसपास।
एंड यहाँ पे मैं जो फ्रीक्वेंसी बैंड का कॉम्बिनेशन है इसकी बात कर रहा हूँ। एंड अलग अलग देशों में अलग अलग कॉम्बिनेशन यूज़ करता है, अलग अलग सिटीज़ में भी आप देखते होंगे कि अलग अलग बैंड, तो उस हिसाब से इसे ऑप्टिमाइज करना पड़ता है।
एंड 4G से टोटली डिफरेंट है 5G, तो इसीलिए ये जो RF ट्रांससीवर है इसे ऑप्टिमाइज करना होता है, जो कि ब्रांड्स OTA update के थ्रू इसे ऑप्टिमाइज करता है। एंड इसी के बाद आपका फोन 5G के लिए कंपेटेबल हो जाएगा। भले ही आप 5G स्मार्टफोन यूज कर रहे हो, भले ही आपकी सिटीज के अंदर 5G है, लेकिन स्टिल आप 5G इसीलिए नहीं यूज कर पा रहे हो। नाउ अब बात करते हैं कि कौन सा ब्रांड कब तक ये OTA update पुश करने वाला है। तो इस लिस्ट के अंदर सबसे आगे है रियलमी। रियलमी ने जितने भी स्मार्टफोन अब तक लॉन्च किए हैं या तो वो 5G रेडी है या तो OTA update उसमें ऑलरेडी आ चुका है। तो रियलमी का लगभग 85% से भी ज्यादा स्मार्टफोन के अंदर OTA update या तो आ चुका है या तो वो पहले से ही 5G रेडी स्मार्टफोन बन के ही रियलमी ने लॉन्च किया था। एंड इस लिस्ट में जो सेकंड नंबर पर है Xiaomi एंड Poco। तो Xiaomi एंड Poco के फोन्स में भी काफी समय से 5G का जो अपडेट है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है एंड अक्टूबर खत्म होते होते सारे फोन्स में भी हमें अपडेट देखने को मिल जाएगा MIUI की तरफ से। नाउ अब अगर मैं सैमसंग की बात करूं तो सैमसंग का जितने भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन है उसमें ये अपडेट आ चुका है, लेकिन कुछ mid budget and budget segment की फोन्स के अंदर अभी भी अपडेट नहीं आया है। तो सैमसंग ने कहा है कि नवंबर तक हम अपडेट देके सारे फोन्स को 5G कंफर्टेबल कर देंगे। नेक्स्ट अगर मैं आईफोन्स की बात करूँ तो एप्पल की तरफ से ये कहा गया है कि दिसंबर के एंड तक हम लोग सारे आईफोन्स में ये अपडेट पुश करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर मैं मोटोरोला की बात करूँ तो मोटोरोला ने भी कुछ फोन्स के लिए ऑलरेडी ये अपडेट पुश कर दिया है एंड बाकी जितने भी स्मार्टफोन्स है नवंबर तक ये लोग अपडेट देने वाले हैं। इसके अलावा I Q, Vivo and Oppo की बात करूँ तो यहाँ पर भी सेम कहानी है। नवंबर के एंड तक हमें सारे स्मार्टफोन्स में जितने भी फोन 5G में लॉन्च हुए हैं उन सारे स्मार्टफोन्स में हमें अपडेट देखने को मिल जाएगा। नाउ नथिंग की बात करूँ तो नथिंग ऑलरेडी एयरटेल 5G को सपोर्ट करता है, लेकिन जियो 5G को ये सपोर्ट नहीं करता है। तो दिवाली तक जियो 5G का भी अपडेट आ जाएगा एंड इसके बाद जियो 5G भी सपोर्ट करने लगेगा नथिंग फोन वन में। वन प्लस की बात करूँ तो वन प्लस के फोन्स में भी नवंबर के एंड तक हमें ये अपडेट देखने को मिल जाएगा। एंड पिक्सल फोन्स की बात करूँ तो दिसंबर तक हमें ये अपडेट देखने को मिलेगा। एंड नेक्स्ट बचा हुआ है टेक्नो एंड इन्फिनिक्स, तो ये दो ब्रांड्स भी नवंबर के एंड तक हमें ये अपडेट दे देगा। बाकी आप कौन सा ब्रांड का स्मार्टफोन यूज कर रहे हो एंड क्या आपको ये अपडेट अभी तक आया या फिर नहीं आया, ये चीज़ आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। एंड आई होप आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आ गया होगा। तो इसी बात पे वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में स्टिल कोई भी डाउट्स है तो नीचे मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप लोगों का शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। Thank you.